बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी dear students, lecture number five हमारा स्टार्ट हो गया। टॉपिक है हमारा टाइप्स ऑफ mechanical waves. जी कितनी टाइप्स हैं इसकी, ये हमने करना discuss. Types of mechanical waves. Depending upon the direction of displacement of medium with respect to the direction of propagation of wave itself, mechanical waves may be classified as longitudinal or transverse waves. जी क्या कह रहा है? कह रहा है कि मीडियम के जो ज़र्रात और वेव्स की अपनी मोशन की सिमत के लिहाज से mechanical waves की जो है वो हमारे पास टू टाइप्स हैं। एक जो है वो लॉन्गिट्यूडनल और दूसरी जो है वो ट्रांसवर्स वेव्स हैं। और नेक्स्ट क्या कह रहा है कि longitudinal waves can be produce, इनको कैसे पैदा किया जा सकता है? एक स्प्रिंग की मदद से हम जो है वो इसे जो है प्रोड्यूस करवा सकते हैं। प्ले हमने क्या करना है, स्प्रिंग लेना है, उसको कहाँ पे रखना है? Placed on a smooth floor or a long bench, ठीक है। उसे हॉरिजेंटल सरफेस के ऊपर हमने रखना है, कोई वो फ्लोर भी हो सकता है या कोई बेंच भी हो सकता है। Fix one end of the slinky with a rigid support and hold the other end of the of into your hand. क्या करना है अब हमने, एक सिरे को फिक्स कर देना है एक पॉइंट के साथ और दूसरे सिरे को अपने हाथ में जो है वो पकड़ लेना। फर्स्ट जो डायग्राम की जो फर्स्ट पॉइंट में हम देख देख सकते हैं ये वाला जो है हमारे पास, ठीक है। ये हमारे पास एक स्प्रिंग है, स्प्रिंग की एक साइड को ये इस फिक्स पॉइंट के साथ हमने यहाँ पे बांध दिया और दूसरा जो है वो हमने हाथ में पकड़ लिया हुआ है, ये वाला पॉइंट, ठीक है। अब हमने करना क्या है, ए ये जो पॉइंट है इधर हमने इसको जो है वो मूव करवाना है यूँ आगे और पीछे इस डायरेक्शन में, ठीक है। ये जब हमने direction of the wave travel, ठीक है, ये जब हमने इसको ऐसे मूव करवाया हॉरिजेंटली, वेव जो है वो इसके जो ज़र्रात हैं, स्प्रिंग के जो ज़र्रात हैं वो यूँ जो है वो मूव करेंगे वेव्स, मतलब ये जो लूप्स हैं इसकी कहीं पे ये एक दूसरे के करीब आ जाएंगी जहाँ पे प्रेशर ज़्यादा होगा, और जहाँ पे थोड़े रिलैक्स हैं वहाँ पे ये इन लूप्स में गैप्स जो है वो ज़्यादा है। अब पहले क्या होना है, पहले यहाँ पे ज़्यादा, ये यहाँ उसने प्रेस जो करना है यहाँ से, तो ये यहाँ पे पहले ज़्यादा होने हैं, प्रेशर की वजह से लूप्स एक दूसरे के करीब आ जानी है। नेक्स्ट जो है ये वाले रिलैक्स हो जाएंगे और ये आगे चले जाएगी, ठीक है। अब फिर इससे आगे, इससे आगे, इस तरह जो है वो प्रोसेस जो है ये आगे, मतलब जैसे जैसे हम यहाँ इधर से मूव करवाते जाते हैं ये जो वेव्स हैं वो आगे ट्रांसफ़र होती जाती हैं। वेव्स के ट्रांसफ़र होने से क्या मतलब है कि लूप्स पहले यहाँ पे एक दूसरे के ज़्यादा करीब होंगी, फिर वो आगे चले जाएंगे और पीछे वाले जो पार्टिकल्स हैं वो थोड़े रिलैक्स हो जाएंगे।
इस तरह जो है वो वेव्स मूव करेंगे। अब यहाँ पे जो है टू डेफिनेशन है हमारे पास, एक कंप्रेशन किया और एक रेयरफैक्शन किया। कंप्रेशन कौन सा पार्ट होता है और रेयरफैक्शन कौन सा पार्ट होता है, ये हम डायग्राम में भी देख सकते हैं कि ये जहाँ पे पार्टिकल्स एक दूसरे के ये लूप्स जो हैं ज़्यादा करीब आ जाती हैं वो वाला पार्ट कंप्रेशन कहलाता है, और जहाँ पे इनमें गैप ज़्यादा है वो वाला पार्ट इसका रेयरफैक्शन कहलाता है। ये डेफिनेशन हमने करनी है। अब wave consist of a region called compression, कहाँ कौन सा, where the loops of the spring are close together, जहाँ पे लूप्स एक दूसरे के करीब हैं। और इसी डेफिनेशन को हम जो है वो रेयरफैक्शन के लिए जब हम कर, जो है कन्वर्ट कर सकते हैं कैसे, where the loops of the spring are not close together, ठीक है, या हम स्पेस अपार्ट भी कह सकते हैं, ठीक है जी। ये दो डेफिनेशन आपने करनी है। बाकी ये वाला जो सारा मतलब ये उसने प्रोसेस बताया हुआ है कि कैसे हमने करना है ये सारा, ये हमने रीडिंग में अच्छी तरह रीडिंग इसकी कर लीजिएगा। अब जो है ये वेवलेंथ की बात हो रही है। वेवलेंथ क्या होती है, ये कंप्रेशन और ये कंप्रेशन, दोनों कंप्रेशन के दरमियान में जो डिस्टेंस है उसको हम कहते हैं कि ये उसकी वेवलेंथ है। और दूसरी बात, अगर हमने वेवलेंथ को जो है वो रिप्रेजेंट करना है तो हम जो है वेव की ये वाली जो है ये डायग्राम देखें। अब एक जो वेव है वो यहाँ से यहाँ तक है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक, ये उसकी वेवलेंथ है, ठीक है। आप जो इसकी डेफिनेशन है वो देख लें। In longitudinal waves, longitudinal wave की डेफिनेशन पहले हम करें। ये जो हमने सारा पढ़ा है, ये सारी जो डायग्राम है ये लॉन्गिट्यूडनल वेव्स थी, किसके अंदर हमने स्प्रिंग के अंदर जो है वो प्रोड्यूस करवाई। In longitudinal waves particles of the medium, medium यहाँ पे कौन सा था, स्प्रिंग जो है वो एज अ मीडियम है, तो क्या कह रहा है, पार्टिकल जो हैं मीडियम के वो मूव करते हैं, move back and forth along the direction of propagation of the wave, ठीक है, इसके इसी डायरेक्शन में जो पार्टिकल्स हैं वो मूव करेंगे जिस डायरेक्शन में जो वेव्स हैं वो प्रोड्यूस होंगे, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो क्या कह रहा है, we can produce transverse waves with the help of slinky stretch out on stretch out a slinky along a smooth floor with end one end. अब यहाँ पे भी सारा हमने करना यही है, लेकिन बस हमने जो इसकी डायरेक्शन है जो ये जो है अब जो हमने इसे मूव करवाना है वो यूँ ऐसे ऊपर उछाल के उसे यूँ ऐसे ऐसे जो है वो मूव करवाना है। ऐसे जब मूव करवाएंगे तो इस डायरेक्शन में इसके अंदर वेव जो है वो प्रोड्यूस होंगी, ठीक है। अब जो है वो पीछे भी हमने पढ़ा था कि जो वेव का जो अपर पार्ट होता है उसको हम क्रस्ट कहते हैं, जो लोअर पार्ट होता है उसको हम ट्रफ कहते हैं। तो यहाँ पे ये इसका क्रस्ट अपर पार्ट, ट्रफ जो है वो नीचे वाला पार्ट, और यहाँ से यहाँ तक जो है एक जो वेव है ये उसकी जो है वो वेव लेंथ है। ये उसने बताया हुआ कि कैसे हमने इसे मूव करवाना है। अब यहाँ पे जो है वो वो पीछे वाले में पैरेलल थे और यहाँ पे जो है वो परपेंडिकुलर है। यूँ देखिए, in case of transverse waves the vibratory motion जो है of particles of the medium, ये इसके मीडियम के, ये जो मीडियम है इसके जो पार्टिकल्स हैं वो परपेंडिकुलर हैं to the direction of propagation of the wave, ठीक है। ये मतलब ये जो है इस तरह मूव कर रही हैं और इसके जो पार्टिकल्स हैं ये एक दूसरे के क्या हैं यहाँ पे परपेंडिकुलर हैं। ये डेफिनेशन आपने करनी है, डायग्राम भी साथ में करेंगे। और ये लॉन्गिट्यूडनल वेव्स की और ये इसकी जो है वो डायग्राम। बाकी पैराग्राफ में जो है वो सारा प्रोसेस बताया गया है, वो आपने रीडिंग ज़रूर करनी है। और ये जो है कंप्रेशन और रेयरफैक्शन, ये शॉर्ट क्वेश्चन जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी करना है आप लोगों ने। नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास waves as carrier carriers of energy. हाँ जी, वेव जो है वो एनर्जी को कैरी करके एक जगह से दूसरी जगह लेके जाती हैं, ये समझ लें आप। हाँ जी, एनर्जी को वेव्स के ज़रिए एक जगह से दूसरी जगह जो है वो मुंतकिल किया जा सकता है। मसलन जब मसलन जब हम तनी हुई डोरी को हाथ में पकड़ कर ऊपर नीचे मोशन से जो मूव करवाते हैं तो हमारे मसल्स की जो एनर्जी है वो किस में मुंतकिल होती है, डोरी में मुंतकिल होती है। इसके एनर्जी इसके नतीजे में फिर क्या होता है, डोरी में वेव्स का एक सिलसिला जो है वो पैदा हो जाता है, मतलब कि डोरी में जो है वो वेव्स प्रोड्यूस हो जाती हैं। हमारे हाथ की वाइब्रेटिंग फोर्स जो है वो किस में उस उसकी वजह से क्या होता है, वाइब्रेटिंग फोर्स की वजह से जो है वो जो डोरी के ज़रात हैं वो मोशन में आते हैं। ये ज़रात अपनी एनर्जी डोरी के दूसरे ज़रात तक मुंतकिल करते हैं और इस तरह एनर्जी जो है वो वेव्स की शक्ल में मीडियम के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक जो है वो मुंतकिल होती जाती है। ये उसने फर्स्ट पैराग्राफ में हमें जो है वो ये चीज़ बताई हुई है। नेक्स्ट पैराग्राफ में वो क्या कह रहा है कि वेव के ज़रिए मुंतकिल शुदा एनर्जी की मिकदार का इन्हिसार तनी हुई रस्सी की जो है वो तनी हुई रस्सी साकन पोजीशन से फासले पर है। वेव की एनर्जी का इन्हिसार जो है वो वेव की एम्पलीट्यूड पर भी होता है। अगर हम डोरी को तेज़ी से मोशन दें तो एनर्जी की शरह जो है वो बढ़ेगी और अगर हम कम देंगे तो फिर क्या होगा, फिर उसमें कम होगी। तो वो क्या कह रहा है कि मोशन अगर हम तेज़ी के साथ उसे मोशन देंगे, ज़्यादा ज़ोर से हिलाएंगे तो एनर्जी की शरह बढ़ने जो है बढ़ने से फ्रीक्वेंसी की वेव जो है वो ज़्यादा फ्रीक्वेंसी की जो वेव्स हैं वो उसमें प्रोड्यूस होंगी। ये वेव जब मीडियम में से गुजरती हैं तो क्या होता है, मीडियम के ज़रात को मज़ीद एनर्जी जो है वो मुहैया करती हैं। पानी की सतह पर पैदा होने वाली वेव्स भी एनर्जी को एक जगह से दूसरी जगह जो है वो मुंतकिल करती हैं। जैसा कि हम ये एक्टिविटी जो है इस वाली एक्टिविटी में हम जो है इसको समझ सकते हैं। क्या कह रहे हैं इस एक्टिविटी में, कह रहे हैं कि अगर हम पानी के जोहड़ में, तालाब जो है हमारे पास, ठीक है, वाटर का, उसमें हमने क्या करना है, उसमें अगर आप छोटा सा एक पत्थर जो है वो फेंकते हैं, ठीक है, तो उसकी वजह से क्या होता है, वहाँ पे जो है वो वेव्स प्रोड्यूस हो जाती हैं, ठीक है, पानी की सतह पर वेव्स पैदा होती हैं और जो है वो बाहर को मूव करती हैं, ये जो है, ठीक है। अब वो पत्थर से कुछ फासले पर एक काक रखें, ठीक है, पीछे हमने एक्टिविटी इस तरह की की थी जो टप वाली थी। अब यहाँ पे भी हमने क्या किया, ये हमने एक काक रख दिया है, ये वाला, ठीक है। वेव जब काक तक पहुँचती हैं तो ये वेव की एनर्जी की वजह से पानी के ज़रात के साथ ऊपर नीचे मोशन करता है। सेम वहाँ पे भी यही काम हुआ था ना कि वेव्स मूव करती करती जब उस काक तक आएंगी तो फिर काक को एनर्जी में एनर्जी मिलेगी, जिसकी वजह से ये अपनी पोजीशन के अप एंड डाउन जो है वो ये मूव करेगा। इससे हमें ज़ाहिर होता है, ये जो सारी एक्टिविटी है इससे हमें क्या ज़ाहिर होता है कि पानी की सतह पर पैदा होने वाली वेव्स ही दूसरी वेव्स की तरह एनर्जी को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करती हैं, जबकि इस दौरान मीडियम यानी जो पानी के ज़रात हैं वो अपनी जगह से मुंतकिल नहीं होते, बल्कि वो अपनी एनर्जी जो है वो आगे वाले पार्टिकल्स को जो है वो प्रोवाइड करते हैं, उन्हें मुहैया करते हैं और वो नेक्स्ट से नेक्स्ट जो है वो मूव करती है, एनर्जी मूव करती है, पार्टिकल्स मूव नहीं करते। नेक्स्ट जो है वो relation between velocity, frequency and wavelength है। ये जो है ये आपका शॉर्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, लॉन्ग में भी आ सकता है जो है, और शॉर्ट जो है वो इंतहाई इम्पोर्टेंट है ये। Wave is a disturbance in a medium which travel from one place to another and hence has a specific velocity of traveling. This is called velocity of the wave which is defined as. ठीक है, वेलोसिटी की डेफिनेशन ऑलरेडी हम पढ़ चुके थे नाइन्थ में, v is equal d over small t। D जो है वो डिस्टेंस है, स्मॉल टी जो है वो टाइम को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ये इतना सेम ऐसे ही आप लिखेंगे। नेक्स्ट कह रहा है if time taken by the wave is moving from one point to another is equal to its time period, उस टाइम को हम किसके इक्वल कर दें, टाइम पीरियड के equal, then distance cover by wave will be equal to, तो जो डिस्टेंस उसने कवर किया वो किसके इक्वल होगा, वन वेव लेंथ के। वेव लेंथ के ये वाले साइन से रिप्रेजेंट करते हैं, ये वाले से, ठीक है। हेंस we can write, तो हम क्या राइट कर सकते हैं, ये डी की जगह पे आ गया हमारा वेवलेंथ और स्मॉल टी की जगह पे टाइम पीरियड आ गया, ठीक है।
But time period T is reciprocal of frequency F is ये जो है फ्रीक्वेंसी का फार्मूला पढ़ा था ना एफ इज इक्वल है वन ओवर टी के। यही पढ़ा था ना हमने कि एफ इज इक्वल है वन ओवर टी के। अब हमने क्या करना था यहाँ पे टी जो है, जो टी इधर आएगा तो वन ओवर एफ आ जाएगा, ये टाइम पीरियड का आ गया हमारे पास फार्मूला। तो ये जो है यहाँ पे जब हम टी की जगह पे क्या कर दें, वन ओवर एफ पुट कर दें, वन ओवर एफ इस इधर ओवर में अगर आ जाए वन ओवर एफ, तो फिर ये हमारे सामने क्या इक्वेशन बन जाती है, लैम्डा और one over F is equal आ जाएगा लैम्डा एफ के। आ, ये देखें ये आ जाती है हमारे पास लैम्डा एफ। तो हमारे पास जो है we is equal आ जाता है लैम्डा एफ के, ये जो है v is equal lambda F ये। अब नेक्स्ट जो है वो हमारे पास टेन पॉइंट टू जो है वो एग्जांपल है अ वेव मूव। अब यहाँ पे उसने हमें गिवन डाटा में क्या क्या दिया हुआ है, फ्रीक्वेंसी दी हुई है, ठीक है, वेवलेंथ दी हुई है और कह रहा है उसकी स्पीड जो है वो फाइंड करें। तो अभी जो हमने डिराइव की है ये वाली टेन पॉइंट फाइव, इसमें v is equal F lambda और यही वाली जो है हमने इक्वेशन यूज़ की है, इसमें जो हमारे पास वैल्यूज़ थी वो दोनों हमने पुट कर दी, मल्टीप्लाई कर दिया, तो v जो है वो one point six metre per second जो है वो हमारे पास आ गया। I hope समझ लग गई होगी आप लोगों को। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।